So students, today we will talk about the bonding in carbon compounds. यानी Carbon कंपाउंड में किस टाइप की बॉन्डिंग होती है इसको हम डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने जो पढ़ा है वो I U P S C naming हमने ऑर्गेनिक Compounds की पढ़ी है, ठीक है। तो अब हम जो पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे बॉन्डिंग इन Carbon Compounds, यानी Carbon की जो बॉन्डिंग होती है अलग-अलग Compounds में किस टाइप की इसकी बॉन्डिंग होती है। तो बच्चों देखो, अगर Carbon का एटॉमिक नंबर देखें तो Carbon का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स। इसका अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर ले तो फर्स्ट सेल में टू इलेक्ट्रॉन, सेकंड सेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पर हमें सिक्स चाहिए तो टू और फोर हो जाएंगे, फोर प्लस टू सिक्स। तो फर्स्ट सेल में maximum two electron, second cell में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस टाइप से करेंगे, two comma four, two comma four. तो ये लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे इसके, फोर इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब इसके वैलेंसी सेल में फोर इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है, फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अब ऑक्टेट थ्योरी कहती है कि लास्ट सेल में, लास्ट सेल में किसी भी, कोई भी एटम किसी दूसरे से, अ, शेयरिंग करता है इलेक्ट्रॉन, किस टाइप से करता है, जब इसको थोड़ा आपको मैं समझाता हूँ पहले। अ, ऑक्टेट थ्योरी कहती है कि लास्ट सेल में या तो एट इलेक्ट्रॉन होने चाहिए फॉर the stability, तब ये कंपाउंड, तब ये जो आपका Carbon है स्टेबल रहेगा, या तो क्या होने चाहिए, टू इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। इसका एक्सेप्शन है ऑक्टेट रूल का, ऑक्टेट थ्योरी का एक्सेप्शन है कि किसी किसी में कितने होते हैं, टू इलेक्ट्रॉन भी होते हैं। तो एट इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इसको हम ऑक्टेट बोलते हैं, टू इलेक्ट्रॉन को हम बोलते हैं डुप्लेट, ठीक है। तो ऑक्टेट थ्योरी कहती है कि लास्ट सेल में क्या होना चाहिए, या तो यहाँ पे एट इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, जब एट हो जाएगा तभी ये स्टेबल रह पाएगा, नहीं तो ये किसी न किसी से रिएक्शन कर जाएगा, ठीक है। तो फॉर स्टेबिलिटी लास्ट सेल में क्या होना चाहिए, कोई भी आपका एटम है लास्ट सेल में एट इलेक्ट्रॉन पाने की कोशिश करता है, या टू, वो सोचता है कि या मेरे पास मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन हो जाए लास्ट सेल में, या कितने हो जाए, एट इलेक्ट्रॉन हो जाए। तो इसी की टेंडेंसी ये एटम्स रखते हैं। इसी को पूरा करने के लिए दूसरे से क्या करते हैं, या तो फिर क्या करते हैं, अपना शेयरिंग करते हैं, दूसरे से रिएक्शन करते हैं। बात समझ में आई मेरी? यस। तो क्या कहा मैंने, लास्ट सेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, एट इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, एट इलेक्ट्रॉन, या नहीं है तो एक्सेप्शन में टू इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए। तो देखो बच्चों यहाँ पर फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब Carbon को क्या करना है, एट इलेक्ट्रॉन लाने के लिए या तो एक फोर इलेक्ट्रॉन कोई दे दे, फोर इलेक्ट्रॉन्स क्या कर दे Carbon को, कोई फोर इलेक्ट्रॉन्स इसको दे दे, या ये फोर इलेक्ट्रॉन को छोड़ दे।
या फोर इलेक्ट्रॉन का लॉस कर दे Carbon, फोर का लॉस कर दोगे तो टू तो बच जाएँगे, टू तो चलेगा ना, या और या तो फोर इलेक्ट्रॉन को इसको दे दे तो फोर यहाँ से आ जाएँगे तो इसके पास एट बन जाएँगे। तो these two process are not feasible है, न तो ये फोर इलेक्ट्रॉन दे सकता है न ये फोर इलेक्ट्रॉन ले सकता है, क्योंकि फोर इलेक्ट्रॉन लेना फोर इलेक्ट्रॉन देना it's a big deal, बड़ी डील हो जाएगी, इतना ये नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसको पूरा करने के लिए अब क्या करें, ये करता है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन की क्या करेगा, शेयरिंग कर देगा, यानी जैसे इसको फोर चाहिए ये किसी के साथ शेयर कर देगा। शेयर करने का मतलब उसके फोर भी इसके पास आ जाएँगे, इसके फोर भी उसके पास आ जाएँगे, तो आपस में म्यूचुअल शेयरिंग बन जाती है। शेयरिंग करेगा ना, जैसे ये फोर इसको दे देगा दूसरे वाले को, दूसरा वाला भी इसको अपने फोर दे देगा, तो दूसरे वाले के पास भी इसके फोर बच बन जाएँगे और इसके पास दूसरे वाले के फोर भी आ जाएँगे। समझ में आएगा? तो टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे इसके पास, एट इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। तो इसको बोलते हैं शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो Carbon क्या काम है ना, न तो फोर इलेक्ट्रॉन इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए तो फोर इलेक्ट्रॉन इसको देने प-, दे, लेने पड़ेंगे किसी से, या इसको देना पड़ेगा, तो ये दोनों चीज़ नहीं कर सकता। तो क्या करता है, इसके लिए शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करता है। इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, शेयरिंग करते हैं। तो Carbon Compounds में क्या होता है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है। Carbon क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन का शेयर करता है। क्या करता है, शेयर। तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के कारण जहाँ पर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है वहाँ पर जो बॉन्ड बनते हैं उनको बोलते हैं हम कोवेलेंट बॉन्ड। कौन से बॉन्ड बनते हैं वहाँ पे, कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। जहाँ पर भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है वहाँ पर कौन से बॉन्ड बनते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड। बॉन्ड बनने करने का मतलब आपस में मिल जाना। दो, अ, जैसे का-, Carbon किसी और के साथ, हाइड्रोजन के साथ मिल गया तो हाइड्रोजन और Carbon के बीच में एक बॉन्ड बन जाता है, यानी हाइड्रोजन और Carbon एक दूसरे से मिल जाएँगे। हाइड्रोजन हो गया और Carbon हो गया, इन दोनों के बीच में क्या बन जाएगा, एक बॉन्ड बन जाएगा। ये दोनों एक दूसरे से क्या हो जाएगा, मिल जाएँगे। तो मिलकर हाइड्रोजन और Carbon के बीच में एक बॉन्ड बन जाएगा, एक रिश्ता बन जाएगा। उस बॉन्ड को बोलते हैं हम कोवेलेंट बॉन्ड। तो कैसा बॉन्ड बनाएँगे, कोवेलेंट बॉन्ड। क्यों बनाएँगे, क्योंकि यहाँ पर शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है। तो जहाँ पर भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है वहाँ पर कौन से बॉन्ड बनते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। इसका मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। Suppose let's take the example of hydrogen, hydrogen molecule. Hydrogen होता है एच टू, इसमें दो हाइड्रोजन आपके कंबाइंड है, एच और एच, दो हाइड्रोजन क्या हैं आपके इसमें कंबाइंड है। अगर आपको पता हो, अगर आपको पता हो कि जो हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन के लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन होता है, हाइड्रोजन में एटॉमिक नंबर पड़ा होता है ना, हाइड्रो-, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, वन इलेक्ट्रॉन होता है हाइड्रोजन में। तो आप हाइड्रोजन की बात करें, हाइड्रोजन में वन इलेक्ट्रॉन है, ये सपोज ये वन इलेक्ट्रॉन मान लिया हमने हाइड्रोजन। अब इसके साथ आपको दो हाइड्रोजन अटैच करने हैं ना, तो एक दूसरा हाइड्रोजन ले लो, दूसरा हाइड्रोजन के पास भी वन इलेक्ट्रॉन होगा, होगा नहीं होगा। अब क्या करेंगे, आपस में म्यूचुअल शेयरिंग करते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन को अपना स्टेबिलिटी करने के लिए दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, तो टू इलेक्ट्रॉन कौन देगा इसको, ये वाला हाइड्रोजन दे देगा, तो ये इस हाइड्रोजन से ये टू इलेक्ट्रॉन ले लेगा, ये ले लिया, ठीक है, यानी इस हाइड्रोजन के पास अब दो इलेक्ट्रॉन हो गए, ये वाला ये वाला भी, और ये हाइड्रोजन भी इसका एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, यानी म्यूचुअल शेयरिंग कर दी ना दोनों ने। म्यूचुअल शेयरिंग का मतलब बराबरी का, बराबरी का उन्होंने शेयरिंग करी, यानी एक इसने इसको दिया, एक इसने इसको दिया, यानी इस हाइड्रोजन के पास देखो तो हाइड्रोजन के पास भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए और इस हाइड्रोजन के पास भी क्या हो गए, दो इलेक्ट्रॉन, तो दोनों के पास दो दो इलेक्ट्रॉन हो गए, दोनों सेटिस्फाई हो गए और अपना स्टेबल हो जाएगा। तो ठीक है, तो स्टेबिलिटी के लिए ये क्या करते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन की इन्होंने शेयरिंग कर ली, एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया। इसको हम डॉट स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। हाइड्रोजन का क्या है, डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये कभी-कभी आ भी जाता है बनाने के लिए, बना भी देना है ऐसे, ठीक है। तो ये है डॉट शेयरिंग। तो यहाँ पर क्या हुई, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में क्या हुई, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ कितने इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हुई, वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया। तो this is known as the mutual sharing of electron. तो यहाँ पर हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में क्या हुई, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हुई। तो इस प्रकार से म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होने के कारण हाइड्रोजन ने हाइड्रोजन के साथ एक बॉन्ड बना लिया और इस बॉन्ड को बोलेंगे आप कोवेलेंट बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड बोलेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड। एक ही बॉन्ड बनाया क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया, एक इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिया, तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड भी इसको आप बोल सकते हैं। कौन सा बॉन्ड बोल सकते हैं इसको आप, single covalent bond, single covalent bond बोल सकते हैं। तो कोवेलेंट बॉन्ड कब बनते हैं, covalent bond forms when there is mutual sharing of electron. जब म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है तब क्या बनते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। म्यूचुअल शेयरिंग का मतलब ये इसको देगा तो ये इसको भी देगा, ठीक है ना। तो म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर, बराबरी, बराबरी का शेयर जहां पर होता है, ये इसने इसको एक दिया था, वन दिया था, इसने भी इसको वन दिए, तो दोनों ने वन वन इलेक्ट्रॉन का म्यूचुअल शेयरिंग करी और आपस में एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बना दिया हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच। ये एच टू का मॉलिक्यूल डॉट स्ट्रक्चर होता है, ये इस टाइप से बना सकते हैं एच टू का डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इस प्रकार से म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन हुई यहाँ पे। सब हाइड्रोजन के पास एक और एग्जाम्पल में आप बड़े से इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, that is the example of nitrogen N two. तो एन टू का एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको पता है नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है, तो यहाँ पर दो नाइट्रोजन कंबाइन है एन और एन, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है। अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो सेवन को आप टू कॉमा फाइव लिख सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट सेल में टू इलेक्ट्रॉन, सेकंड सेल में मैक्सिमम एट हो सकते हैं, तो एट तो होंगे नहीं क्योंकि सेवन चाहिए, तो फाइव हो जाएंगे, फाइव प्लस टू सेवन। तो ऐसे ही दूसरे नाइट्रोजन में भी फाइव प्लस टू सेवन, तो इसका मतलब इसके लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, फाइव, इसके लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, फाइव। ये लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन ही क्या करते हैं, बॉन्ड बनाने में सहयोग करते हैं, ध्यान रखना, अंदर वाले नहीं, जो लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन जिनको हम वैलेंसी इलेक्ट्रॉन कहते हैं, यही इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, बॉन्ड बनाने में सहयोग करते हैं। बात समझ में आई? तो आप यहाँ पर देखें, यहाँ पर अगर आप देखें कि नाइट्रोजन के लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे नाइट्रोजन के लास्ट सेल में है कितने इलेक्ट्रॉन, फाइव इलेक्ट्रॉन। तो अगर आप यहाँ नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर में सपोज यहाँ पर अलग से ही बना देता हूँ, ये नाइट्रोजन है, इसके लास्ट सेल में फाइव इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर इस प्रकार से one two three four five electron हो गए। दूसरा नाइट्रोजन ले लें, दूसरा नाइट्रोजन के पास भी फाइव इलेक्ट्रॉन है, one two three four five electron हो गए इसके पास भी, इसके पास भी फाइव इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी। अब ये क्या करते हैं नाइट्रोजन नाइट्रोजन आपस में जब आपस में आपस में ये संयोग करेंगे, बॉन्ड बनाएंगे, कैसे बॉन्ड बनाएंगे कि ये इसके ये तीन, इस वाले नाइट्रोजन के ये तीन इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाते हैं, म्यूचुअल शेयरिंग करेंगे, ये हो गए इसके पास आ गए आगे, ठीक है, यानी इसके इस नाइट्रोजन के बाद कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, one two three four five six seven eight हो गए, और इस वाले नाइट्रोजन के थ्री इलेक्ट्रॉन इसके पास चले जाएंगे, यानी इस टाइप से, ये बन गया, ठीक है। तो ये हो गई म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन शेयर होने, one two three electron, three electron आपस में शेयर कर रहे हैं। थ्री इलेक्ट्रॉन ये इसको दे रहा है, थ्री इलेक्ट्रॉन ये इसको दे रहा है। यहाँ पर there is the mutual sharing of three electron. यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन की म्यूचुअल शेयरिंग हो रही है, थ्री इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर भी एक बॉन्ड बनेगा, कौन सा बॉन्ड बनेगा, कोवेलेंट, क्योंकि म्यूचुअल शेयरिंग बन हो रही है ना आपस में, तो कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। किस टाइप का कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड, क्योंकि थ्री इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है। So there will be a triple covalent bond between N and N. Nitrogen और नाइट्रोजन के बीच क्या बनेगा, triple covalent bond, triple bond बन जाएगा। समझ बात आ गई, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन की म्यूचुअल शेयरिंग हुई है, ठीक है। एक और एग्जांपल चेक करते हैं, चलिए एक और एग्जांपल हम इसमें लेते हैं। सपोज उसका ले लेते हैं, किसका ले, ऑक्सीजन का ले लेते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन में देखो, let's take example of oxygen, O two. O two का अगर आप एटॉमिक नंबर देखें, ओ टू का एटॉमिक नंबर होता है एट। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो टू कॉमा सिक्स बनेंगे लास्ट सेल में, फर्स्ट सेल में टू, सेकंड सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। ऐसी सेकंड ऑक्सीजन का भी टू कॉमा सिक्स। अब ये दोनों आपस में क्या करेंगे, बॉन्ड बनाएंगे, तो इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन और इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन देखेंगे आप, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन लिया आपने, इसके सिक्स इलेक्ट्रॉन लेंगे आप, one two three four five six. दूसरा ऑक्सीजन लीजिए, one two three four five six. अब यहाँ पर देखो, इस ऑक्सीजन को कितने चाहिए, टू इलेक्ट्रॉन और चाहिए, तो ये दो इलेक्ट्रॉन इस वाले ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाएंगे शेयरिंग करके। ये ले ली हमने, ये ले लिया भाई शेयरिंग करके इस इलेक्ट्रॉन। तो इस वाले के पास कितने हो गए, one two three four five six seven eight electron हो गए इस ऑक्सीजन के पास, सेटिस्फाई हो गया। एट एट इलेक्ट्रॉन चाहिए तो मिल गए। इसके पास नहीं मिले तो ये इससे ले लेगा, तो ये इससे ले लेगा इस टाइप से, ये इससे ले लेगा। तो आप देख सकते हैं इसके पास भी कितने one two three four five six seven eight, तो दोनों ऑक्सीजन के पास क्या हो गए, एट इलेक्ट्रॉन्स हो गए। कैसे हुए, म्यूचुअल शेयरिंग से हुए। कैसे हुए, म्यूचुअल शेयरिंग से। कितने इलेक्ट्रॉन की म्यूचुअल शेयरिंग हुई यहाँ पर, टू इलेक्ट्रॉन की। दो इलेक्ट्रॉन इस वाले ने इसको दे दिए, टू इलेक्ट्रॉन इसने इसको दिए। समझ में आ गया। So there is a mutual sharing of two electron. तो यहाँ पर ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड बना है, कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करके, दो इलेक्ट्रॉन, तो डबल कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा। कौन सा बॉन्ड बनेगा, डबल कोवेलेंट बॉन्ड। तो इस प्रकार से जो म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन के कारण जो बॉन्ड बॉन्डिंग होती है, उन बॉन्ड्स को हम बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। अगर एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन जैसे यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है तो double covalent bond, three electron की शेयरिंग हो जा रही है तो ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है then, okay then.